मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। अपन SSC CHSL के जो पेपर कर रहे थे, पेपर प्रैक्टिस अपन कर रहे थे, उसी कड़ी में आज जो है वो अपन एक 17 मार्च 2020 को जो CHSL का पेपर लगा था उसकी थर्ड शिफ्ट का जो पेपर है उसके आज अपन अर्थमेटिक के पार्ट की जो प्रैक्टिस करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं क्वेश्चनों पे। स्क्रीन पे आपको क्वेश्चन दिख रहा है, आपको बोल रखा है एक कमरे में मेज और कुर्सी का अनुपात सात और नौ है। यदि कमरे में 560 मेज और कुर्सियां हैं तो कुर्सियों की संख्या क्या है। आपको टोटल दे रखा है यहाँ पे, और टोटल आपको कितना बता रखा है 560। तो देखिए अगर टोटल आपको 560 बता रखा है तो ये मेज और कुर्सी का योग दे रखा है और दोनों का आपको रेशियो जो दे रखा है वो क्या दे रखा है सेवन रेशियो नाइन। आपको बता रखा है, देखो मेज जो दे रखा है उसका अनुपात दे रखा है सात और जो कुर्सी दे रखी है उसका अनुपात कितना दे रखा है नौ। आपको ये बोल रखा है यहाँ पे कि टोटल इनका दे रखा है 560। अगर टोटल 560 दे रखा है तो मैं अनुपातों का योग कर दूं तो 9 और 7 होगा 16। आपको 16 यूनिट का मान या 16 अनुपात की वैल्यू 560 दे रखी है, एक अनुपात की वैल्यू निकालेंगे तो अपन 16 से भाग कर देंगे। अब देखिए पूछा क्या आपसे, आपको पूछा है कुर्सियों की संख्या क्या है और कुर्सियों का जो अनुपात दे रखा है वो 9, इसका मतलब आपको 9 यूनिट का मान पूछा है। देखिए 8 से काटोगे तो 8 2 और इसको 8 से काट दोगे तो आपकी वैल्यू आ गई 7 और 70 में जो है वो आप दो से भाग करोगे 35 और 35 को 9 से गुणा करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी 315। और देखिए 315 जो दे रखा है वो कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो आपका ऑप्शन नंबर एक ही है, बी में दे रखा है। तो आपका आंसर जो होगा वो यहाँ पे ऑप्शन बी होगा। उसके बाद आगे आइए अगले वाले क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। आपको ये क्वेश्चन दे रखा है, आपको बोला है राम ने एक बैंक में आठ हज़ार रुपये की राशि बचत खाते में जमा की जिस पर उसे 6.5% की दर से ब्याज प्राप्त होता है। ब्याज की गणना मासिक तौर पर की जाती है। आठ अट्ठारहवें महीने के अंत में उसे कितनी राशि प्राप्त होगी, ये बात आपसे पूछी गई है। लेकिन देखिए हिंदी के जो यहाँ पे लैंग्वेज दे रखे है उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, आप समझिए इसको। यहाँ पे देखो इंग्लिश वाले पे अपन आते हैं तो देखो आपको ये बोल रखा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है six point five percent compounded monthly. आपको बोल रखा है कि 6.5% जो है वो यहाँ पे कंपाउंडेड है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से वो लगा रहा है और मंथली ब्याज दर लगा रहा है। आपको यहाँ पे पूछ रखा है what amount will he get at the end of eighteen month, इसको मतलब 18 मंथ के बाद जो है वो इसको कितनी राशि मिलेगी, ये बात आपसे पूछी गई है। देखिए 8000 रुपये इसने जमा करवाए हैं और इस पे जो 18 मंथ का ब्याज बनेगा वो ब्याज निकाल के अपने को ऐड करना है। अब सबसे पहले बड़ी बात ये है, देखो समझिए बात को, ये क्वेश्चन है आपका। आपको सबसे पहली बात यह है कि 18 माह का ब्याज निकालना है और ब्याज की दर दे रखी है आपको कौन सी, आपको ब्याज दर दे रखी है यहाँ पे वार्षिक। एक बात बताइए, 6.5% आपको जो है वो यहाँ पे वार्षिक ब्याज दर दे रखी है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि आपका जो प्रिंसिपल दे रखा है वो कितने हज़ार रुपए दे रखा है, आठ हज़ार रुपये। इस पे ब्याज निकालना और ब्याज की जो भी राशि आएगी वो इसमें जोड़ देना है और जोड़ने के बाद जो भी मान बनेगा वो मान जो है वो अपना आंसर होगा। तो देखिए आठ हज़ार रुपये आपको दे रखा है, ब्याज की दर है छः पॉइंट पाँच परसेंट, लेकिन ब्याज की दर छः पॉइंट पाँच परसेंट है वो आपकी वार्षिक है, अपने को एक महीने की ब्याज दर निकालनी है। तो यहाँ पे एक बात बताइए, आठ हज़ार है, अगर मैं इस पे छः पॉइंट पाँच की बात करूँ और अगर छः पॉइंट पाँच परसेंट में निकाल दूँ तो यहाँ पे आपकी वैल्यू जो आएगी वो यहाँ पे ये बारह महीने का ब्याज हो गया। पॉइंट हटाओगे तो नीचे जीरो आएगा, लेकिन अगर आप बारह का भाग दे दोगे तो एक महीने का ब्याज आ जाएगा, एक महीने का ब्याज आ जाएगा। वैसे देखें तो क्वेश्चन बहुत बड़ा है, अट्ठारह महीने का ब्याज निकालना, एक एक महीने से अपन ब्याज निकालेंगे तो मान के चलिए क्वेश्चन इतना बड़ा है कि आपको एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो छोड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर थोड़ा सा अपन दिमाग लगाते हैं, थोड़ा सा अपन क्वेश्चन को करते हैं तो अपन ऑप्शन के आसपास जा सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन जो दे रखे हैं वो बहुत दूर दे रखे हैं। तो देखिए आठ हज़ार पे छः पॉइंट पाँच परसेंट की दर से अपन ब्याज निकालेंगे और ये एक महीने का ब्याज आ रहा है। अगर अट्ठारह महीने की बात करो तो अट्ठारह महीने का साधारण ब्याज तो इस पे लगना ही है, फिर ब्याज पे ब्याज लगता जाएगा। तो अट्ठारह महीने का अगर अपन साधारण ब्याज इसका निकालें तो मैं एक महीने की बात कर रहा हूँ, एक महीने का ब्याज क्या होगा, तो सबसे पहली बात तीन जीरो से तीन जीरो कटेंगे, यहाँ चार से काटोगे तो आपकी वैल्यू आएगी दो और ये माना जाएगा तीन। ऊपर आपकी वैल्यू आ रही है एक सौ तीस और नीचे मान आ रहा है आपका तीन। देखो एक सौ तीस बटे तीन एक महीने का साधारण ब्याज है। अगर अट्ठारह महीने का निकालना है तो मल्टीप्लाई कर दूंगा अट्ठारह से, और आप जैसे ही अट्ठारह से मल्टीप्लाई करोगे आपकी वैल्यू आएगी तेरह छः अठहत्तर, मतलब सात सौ अस्सी रुपये। ये सात सौ अस्सी रुपये तो आ गए। अब देखिए आठ हज़ार सात सौ अस्सी हो गए। यहाँ पे देखें आठ हज़ार सात सौ अस्सी, ये अट्ठासी दे रखा है, ये मान जो आपका है आठ हज़ार सात सौ अट्ठासी, ये तो आपका ऑप्शन आना नहीं है। क्यों नहीं आना है मैं बता देता हूं। एक बात बताइए, सात सौ अस्सी आपको जो ब्याज दे रखा है वो अट्ठारह महीने का है और एक महीने का ब्याज जो अपना आया वो एक सौ तीस बटे तीन आया है। लेकिन ध्यान देना ये तो अपना जो है वो साधारण ब्याज है। देखो अट्ठारह महीने तक ऐसे लगता जाएगा, अट्ठारह महीने तक। उसके बाद इस ब्याज पे अपन ब्याज और निकालेंगे तो वो सत्रह महीने तक ब्याज लगेगा। तो आप बताइए कि ये वैल्यू जो है वो ये तो केवल और केवल यहाँ पे आठ हज़ार सात सौ अस्सी दे रखी है, अट्ठासी, आठ रुपये ज़्यादा है, तो आठ रुपये से तो ये वैल्यू, क्योंकि अभी सत्रह का फिर सोलह का पंद्रह का ऐसे ब्याज निकालना पड़ेगा अपने को, और प्रोसेस जो होगी वो बहुत लंबी होगी। तो ये ऑप्शन तो आना ही नहीं है, ये ऑप्शन तो सीधा कट जाएगा आपका। अब देखिए ये ऑप्शन भी आठ हज़ार सात सौ नब्बे दे रखा है, ये ऑप्शन भी आपका नहीं आएगा तो इस ऑप्शन को भी आप सीधा हटा देंगे। अब देखिए बचे दो ऑप्शन, इन पे अपने को चेक करना है। आप बताइए एक महीने का जो ब्याज आया, देखिए यहां से मैं वापस बताऊं, एक महीने का जो ब्याज आपका आ गया वो आ गया एक सौ तीस बटे तीन। अगर मैं इसी पे, ये साधारण ब्याज था, इसी पे मैं ब्याज लगाऊंगा तो ब्याज की दर वही है आपकी, तो ब्याज दर दे रखी है छह पॉइंट पांच, ये वार्षिक है।
नीचे हज़ार आ जाएगा क्योंकि पॉइंट पे हटाया मैंने। बारह महीने की बात कर रहे हो तो बारह से भाग करोगे, लेकिन अब वो सत्रह महीने का, उसके बाद सोलह, पंद्रह, चौदह इस तरीके से वो चलता जाएगा, ब्याज कम होता जाएगा। तो कम होता जाएगा तो आप देखिए यहाँ से अगर मैं ब्याज निकालना चाहूँ तो मेरा ब्याज कितना बनेगा, जीरो से जीरो मैं यहाँ से हटा दूँ और ये आपकी वैल्यू आ रही है, देखिए ये तो माना जाएगा तेरह और यहाँ पे जो आपकी वैल्यू आएगी ये आएगी बीस। तेरह को तेरह से गुणा करोगे वन सिक्सटी नाइन और ये आपकी वैल्यू दे रखी है यहाँ पे तीन गुणा बीस गुणा बारह। अब देखिए मैं सत्रह महीने का ब्याज निकाल दूं, क्योंकि अट्ठारह महीने का ब्याज था, एक का साधारण ब्याज निकाला, उसके बाद ब्याज पे ब्याज लगता जाएगा सत्रह महीने तक, तो ये ब्याज कितना होगा अपन देखते हैं। अप्रोक्सीमेशन में अगर अपन वैल्यू निकालना चाहें तो इसको एक सौ सत्तर मान सकते हैं। एक सौ सत्तर माने तो ये जीरो से जीरो वैल्यू कट जाएगी। यहाँ पे आपका मान दे रखा है सत्रह का स्क्वायर करूँ तो दो सौ नवासी और दो सौ नवासी में अपन भाग देंगे बारह गुणा दो चौबीस और बहत्तर का, तो बहत्तर का भाग देंगे तो बहत्तर का डबल होगा कितना, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का डबल दो सौ अट्ठासी, मतलब आपका जो ब्याज आ रहा है वो चार रुपये आ रहा है। ये चार रुपये दूसरी स्टेप का है, वो सत्रह महीने का है, उसके बाद आएगा तो चार से कुछ वैल्यू कम आएगी, फिर उससे कुछ वैल्यू कम आएगी, ऐसे करते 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 अपने को लास्ट एक महीने तक जाना है। तो एक बात बताइए, आपके पास यहाँ पे जो है वो सोलह महीने और बचे, अगर मैं इससे निकालूं तब तो मेरी वैल्यू आ रही है चार गुणा सोलह, तो सोलह गुणा चार कितना हो गया चौंसठ। अगर चौंसठ में इसमें जोड़ना चाहूं तो आपकी वैल्यू देखो पहले से ही ऑलरेडी बन रही है आठ हजार सात सौ अस्सी। अगर मैं चौंसठ इसमें जोड़ना चाहूं तो आपकी वैल्यू आई चार, ये आपका मान चार, यहाँ पे वैल्यू आठ और ये आपका मान दे रखा है आठ। कहने का मतलब आठ हजार आठ सौ चौवालीस आपका दे रखा है। देखिए आठ हजार आठ सौ चौवालीस तब आता है जब मैं सबको चार चार ले लेता हूं, लेकिन वो चार चार नहीं आनी, वैल्यू तो कुछ कम होनी है। तो आप ये बताइए कि इस ऑप्शन में आपको दे रखा है आठ हजार नौ सौ सात, तो ये ऑप्शन तो सीधा ही कट जाएगा, मतलब ये वैल्यू तो आनी नहीं है। तो बताइए तीन वैल्यू आप काट चुके हो तो वैल्यू बची कौन सी है आपकी, एक वैल्यू बची है, तो आपका ऑप्शन जो बचेगा वो यहाँ पे एक ही बचेगा। और दोस्तों मैं ये बात आपको बता भी देता हूँ, एग्जाम में कुछ क्वेश्चन जो है वो ऐसे आते हैं जो आपको छोड़ने भी होते हैं। क्यों? क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको ऐसा दे रखा है, ये आपका बाइनोमियल थ्योरम पे दे रखा है। अगर इस क्वेश्चन को ओपन करते हैं तो आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये क्वेश्चन बहुत ही लेंथी होगा, आपका टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा कंज्यूम होगा। इसलिए अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगा के अगर आप इसको अप्रोक्सीमेशन में भी करना चाहें तो दो तीन ऑप्शन काट के आप इस वैल्यू को सोल्व कर सकते हो। तो ये जो क्वेश्चन दे रखा है, तो चलिए आइए अपन चलते हैं अगले वाले क्वेश्चन पे। तो आइए, ये क्वेश्चन नंबर तीन आपको दे रखा है। आपको बोला गया है कि डीआई का क्वेश्चन है, आपको बता रखा है कक्षा चार में उत्तीर्ण प्रतिशत क्या है। तो कक्षा चार में उत्तीर्ण प्रतिशत क्या है, इसका मतलब कितने स्टूडेंट थे और पास कितने हुए हैं। तो एक बात बताइए, डायग्राम जो आपको दे रखा है वो आपको बोल रखा है फर्स्ट श्रेणी, द्वितीय श्रेणी और अनुत्तीर्ण का डायग्राम आपको दिया हुआ है। एक क्लास, जैसे क्लास चार की बात कर रहा हूँ, इसमें जो आपके स्टूडेंट दे रखे हैं उनमें से आपको बोल रखा है जिनके फर्स्ट डिवीजन आई है वो 45 स्टूडेंट हैं, और जो पास हो गए द्वितीय श्रेणी जो सेकंड डिवीजन वाले हैं वो कितने हैं, 12, और तीन विद्यार्थी ऐसे हैं जो फेल हो गए, तो टोटल कितने थे? देखो 45 में अपन 12 जोड़ेंगे तो सत्तावन, सत्तावन और तीन कितने हो गए, 60। कक्षा चार में जो टोटल स्टूडेंट है उनकी संख्या आ रही है 60, और अपने को ये पूछा गया उत्तीर्ण प्रतिशत, तो आप बताइए 60 में से कितने पास हो गए? तो फर्स्ट डिवीजन वाले हैं 45, सेकंड वाले हैं 12, तो टोटल पास हो गए सत्तावन। कितने में से? 60 में से। तो आप बोलेंगे सत्तावन बटे साठ इंटू सौ, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। देखो जीरो से जीरो काटोगे, दो से काटोगे वैल्यू पाँच, इसको दो से काटोगे तीन, और उन्नीस दो अड़तीस, उन्नीस तीन सत्तावन, उन्नीस पाँच कितना, पिचानवे। तो आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी। समझ में आ गई ना इतनी बात? आ गया ये क्वेश्चन नंबर चार आपको दिया, बहुत इजी क्वेश्चन है, और आपको ये क्वेश्चन दे रखा है ग्यारह हजार सात सौ साठ रुपए के एक बटे तीन का एक बटे ए, तीन बटे आठ का एक बटे पाँच ज्ञात करिए। तो देखिए इसका इससे तो यहीं पे सोल्व कर लेते हैं अपन, यहीं पे सोल्व कर लेते हैं, देखो मार्कर चेंज कर लेते हैं, यहीं पे सोल्व कर लेते हैं। इस वैल्यू को इससे मल्टीप्लाई कर दें, इसको इससे कर दें और इसको इससे कर दें। देखिए ये पाँच दे रखा है, आठ को पाँच से गुणा करूंगा वैल्यू आएगी चालीस, और तीन को तीन से हटा दूं, जीरो से जीरो हटा दूं, चार बचा, चार का भाग दोगे आप तो आपकी वैल्यू आएगी चार दो आठ, दो एक ही ऑप्शन में दे रखा है तो ऑप्शन नंबर दो आप सीधा टिक कर सकते हो, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, बहुत ईजी तरीका है, आप आराम से निकाल सकते हो। आइए आगे, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ये आपको दे रखा है पांच, किसी संख्या और उस संख्या के एक तिहाई के बीच का अंतर दो सौ अट्ठाईस है। कोई संख्या है और उसका वन बाई थर्ड, एक बात बताओ, कोई संख्या जो है वो यहाँ पे x थी और उसका ही अपन वन बाई थर्ड ले रहे हैं, तो x का बताओ x बटे थर्ड ले रहे हैं, घटा देते हैं इसमें से तो टू एक्स बाई थर्ड बचेगा, और इसका मान जो दे रखा है वो आपको दे रखा है दो सौ अट्ठाईस। तो बताओ कोई भी वो संख्या पूछ ले, मतलब x का मान पूछ ले, तो x की वैल्यू मेरे को निकालनी हो तो मैं तो सीधा बोलूंगा दो सौ अट्ठाईस को किससे मल्टीप्लाई कर दूं, तीन से, और किसका भाग कर दें अपन, दो से। जैसे ही अपन दो से भाग देंगे और तीन से मल्टीप्लाई करेंगे अपने पास वो संख्या आ जाएगी, लेकिन वो संख्या नहीं पूछ रहा है, उसका कितना परसेंट पूछ रहा है, बीस परसेंट। तो बीस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे पाँच, तो ये आपका मान आ गया एक बटे पाँच। देखिए आठ को मैं तीन से गुणा करूंगा तो वैल्यू आएगी चौबीस, नीचे हो गया दस, भाग दूंगा तो लास्ट में पॉइंट चार आना है, पॉइंट चार जो दे रखा है वो एक ही ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन नंबर एक, ये आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई ना बात? आगे आओ, क्वेश्चन आपको ये दिया हुआ है, आपको क्वेश्चन ये दे रखा है, देखो थोड़ा स्क्रीन में बड़ा कर देता हूं। क्वेश्चन आपको ये दे रखा है, आपको बोला है स्मित और अजीत किसी कार्य को क्रमशः बारह दिन और अठारह दिन में पूरा करते हैं, यदि वे एक साथ मिलकर चार दिन तक कार्य करते हैं तो अभी कार्य का कितना भाग शेष रह गया, अभी कार्य का कितना भाग शेष रह गया वो आपसे पूछा है। तो देखो स्मित जो काम करता है वो कर रहा है बारह दिन में, और अजीत जो काम कर रहा है वो कितने दिन में कर रहा है, 18 दिन में। एलसीएम देखिए दोनों का 36, तो ये वैल्यू तो आनी है आपकी कितनी, 3, और ये आपका मान आना है 2। तो बताइए एक वैल्यू आ रही है 3 और दूसरा मान आ रहा है 2, दोनों मिलकर एक दिन में 5 यूनिट काम करते हैं। कितना काम करते हैं, 5 यूनिट। तो बताओ कितने दिन काम किया इन्होंने मिलकर, 4 दिन। तो इन्होंने 36 में से 20 यूनिट काम कर लिया। लेकिन अपने को ये पूछा है कि अभी रिमेनिंग काम क्या है, तो आप बताइए 36 में से 20 हो गया तो बचा कितना, 20 को माइनस कर दो 36 में से, तो आप बोलेंगे जी 16 यूनिट बचा। लेकिन आपको तो ये पूछा है कि अभी कार्य का कितना भाग बच गया, टोटल काम था 36 जिसमें से 16 बच गया तो 16 बटे छत्तीस भाग हो गया। और आप बताइए कि आप इसको 4 से काट देंगे तो आपकी वैल्यू चार बटे नौ आएगी क्या, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, 4। ये आपका आंसर है। आगे आओ, डीआई का क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन है। किस कक्षा में उत्तीर्ण हुए छात्रों की संख्या सबसे अधिक है, तो किस में उत्तीर्ण हुए छात्रों की संख्या सबसे अधिक है, डायग्राम दे रखा है, काउंट करके अपन बता सकते हैं। आप बताओ इसमें कितने जने पास हो गए, तो अपन बोलेंगे चालीस, ये पैंतालीस और बारह कितने हो गए, सत्तावन। इसमें कितने हो गए, अड़तीस और पंद्रह, तो चालीस, पचास और तिरपन। और इसमें कितने हो गए, बावन, और इसमें कितने हो गए तो बोलेंगे पचपन। सबसे ज़्यादा जो आ रहा है वो कौन से में आ रहा है, क्लास चार में आ रहा है। देखिए क्लास चार कौन से में दे रखा है, ऑप्शन नंबर एक, ये आपका आंसर होगा। देखो पेपर में मैं आपको बता देता हूँ, पेपर में आपको इसी तरीके से क्वेश्चन करने हैं, आपको जल्दी जल्दी चलना है। कई बार कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो टफ होंगे, उन क्वेश्चनों को आपको जो है वो छोड़ना भी होता है, लेकिन विशेष रूप से अपन जो क्वेश्चन दे रखे हैं आपको, आपको जितना जल्दी हो रहा है वो अपन बात करते हैं। कोई टफ क्वेश्चन होता है तो उस पर अपन यहाँ पे सोल्व करवा के आपको टाइम से बता देते हैं कि भाई ये टाइम लगेगा, एग्जाम में आपको उसको छोड़ना होता है। देखो आगे आइए, ये क्वेश्चन दे रखा है, एक उत्पाद जिसका एमआरपी सात सौ अठहत्तर, ये नौ सौ अठहत्तर रुपए है, थोक दुकानदार द्वारा नौ सौ पच्चीस रुपए में बेचा गया, उसके द्वारा दी गई छूट क्या है। देखो एमआरपी नौ सौ अठहत्तर है और ये बताओ बेच कितने में रहा है, नौ सौ पच्चीस में, तो डिस्काउंट कितने का हो गया, तो अपन बोलेंगे भाई नौ सौ अठहत्तर एमआरपी थी और नौ सौ पच्चीस में उसने बेच दिया, तो डिस्काउंट कितने का हो गया, तो आप बोलेंगे तीन, ये पाँच, तिरपन रुपए का डिस्काउंट है। किस पे डिस्काउंट, डिस्काउंट एमआरपी पे मिलता है, तो ये नौ सौ अठहत्तर पे है, तो अपन बोलेंगे तिरपन बटे नौ सौ अठहत्तर इंटू क्या करेंगे सौ, तो आपकी वैल्यू आ गई यहाँ पे सौ। अब अपने को मान निकालना है। वैसे देखिए ऑप्शन देखिए, एक सात पॉइंट आठ है, पाँच पॉइंट चार है, नौ पॉइंट दो और छह पॉइंट पाँच है, यहाँ से पता चल जाएगा। ये तिरपन सौ दे रखा है। एक बात बताओ, वैल्यू होती नौ तो नौ छः चौवन होता, छह बार तो भाग जाएगा नहीं, तो भाग जाएगा पांच बार, एक ही ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन नंबर सी, ये आपका आंसर होगा। मैं आपको बता दूं कैलकुलेशन भी आपको कम से कम करनी है, थोड़ा दिमाग से काम में लेना है कि किस तरीके से आप ऑप्शन पे जल्दी पहुंचे। आगे आइए, क्वेश्चन आपको दे रखा है, अगले वाली स्लाइड लेते हैं अपन, जो क्वेश्चन आगे आपको दिए हुए हैं।
ये आपका क्वेश्चन नंबर नौ है। आइए क्वेश्चन पे, किस कक्षा में उत्तीर्ण हुए छात्रों की संख्या सबसे कम है? अभी निकाला था आपने, सबसे ज़्यादा बताया था, अभी सबसे कम। देखो इनका एडिशन किया तो इनका एडिशन कितना आ रहा है ये आप देखिए, इनका एडिशन इनका एडिशन आ रहा है, इसमें 45 फर्स्ट क्लास वाले हैं और 12 जो है वो आपके सेकंड वाले हैं, तो टोटल हो गए सत्तावन। इसमें देखें तो टोटल कितने हो गए अड़तीस और पंद्रह, तो ये आपका हो गया तिरपन। इसमें देखें तो बयालीस और दस हो गए बावन, और इसमें देखें तो आपकी वैल्यू आ गई पचपन। सबसे कम पूछा होगा तो सबसे कम तो बावन दे रखा है, बावन कौन सी क्लास में, क्लास छः में, तो आपका आंसर क्या हो गया ऑप्शन नंबर बी, ये आपका मान हो गया। आगे आइए, ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, आपको दे रखा है निम्न में से कौन सी संख्या नौ से विभाज्य है, मतलब ऐसी कौन सी संख्या है जिसमें नौ का पूरा पूरा भाग जाएगा। देखो नौ की विजिबिलिटी का रूल ये होता है, अगर आपको कोई संख्या दे रखी है, उस संख्या के जो अंक दे रखे हैं उनके योग में अगर नौ का पूरा भाग जाता है तो संख्या में पूरा नौ का भाग जाएगा। तो देखिए उनके योग की बात करें तो योग की बात करें तो वैसे अपन नौ नौ से काट सकते हैं। यहाँ से जैसे इसकी बात करूँ तो सात और दो नौ इसमें तो भाग जाएगा ही, ये आपकी वैल्यू नौ हो गई, इसको भी काट दो आप, तो तीन और चार कितना हो गया सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह में नौ का भाग नहीं जाता, इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं है। इसको चेक करो, नौ से नौ काटो, पाँच और चार नौ काट दो, और ये आपकी वैल्यू नौ काट दो, तीन बच गया, ये भी नहीं होगा। यहाँ पे देखिए ये आपका दे रखा है छः और तीन नौ, ये आपकी वैल्यू दे रखी है सात और दो नौ, यहाँ पे बचा पाँच, ये भी नहीं होगा। तो लास्ट बचा है वैसे तो ऑप्शन ये सीधा टिक कर दो, अदरवाइज आप चेक कर लो नौ, ये आपका हो गया नौ, यहाँ पे वैल्यू हो गई दस और आठ अट्ठारह, अठारह में नौ का भाग जाएगा, तो आपका आंसर जो बन गया वो कौन सा ऑप्शन बन गया, ऑप्शन नंबर डी। समझ में आ गई, ये एक ऐसी संख्या है जिसमें नौ का पूरा भाग जाएगा। आ गया ये क्वेश्चन आपको ये दिया हुआ है, आपको बोल रखा है दो संख्याओं का योग 59 है और उनका गुणनफल 840 है, उनके वर्गों का योगफल क्या है। दो संख्याओं का योग 59 है, मान लो एक संख्या x है और दूसरी है y, इन दोनों का एडिशन करें तो अपनी वैल्यू आ रही है 59, और अगर उनका गुणनफल अपन करें तो एक्स वाई अपन कर दें तो वो वैल्यू आ रही है आपकी 840। ये आपको बता रखा है, ठीक है। आपको बोल रखा है वो संख्या क्या है। एक बात बताओ, इस वैल्यू का मैं स्क्वायर करूँ, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर करूँ, तो एक्स प्लस वाई का अगर आप होल स्क्वायर करते हो तो क्या होता है, x square plus y square plus two x y, यही होगा ना।
आप बताइए इस वैल्यू की अगर आप, आप बात कर रहे हो तो आपको x square plus y square plus two x y आपको दे रखा है, तो एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर ये होगा। अब ये बताइए एक्स प्लस वाई के होल स्क्वायर की बात आप कर रहे हो तो इस वैल्यू को आप इधर लेके आओगे तो आपका मान जो बनेगा, देखिए 800 ये आपका दे रखा है x square plus y square, एक सेकंड, एक्स वाई दे रखा है 840, एक्स प्लस वाई दे रखा है आपका 59, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर आप करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी x square plus y square plus two x y, ये आपका मान दिया हुआ है। अब देखिए अगर x square x plus y का होल स्क्वायर कर रहे हो तो ये मान तो आपको दे रखा है 59, तो 59 का आप होल स्क्वायर कर देते हो, इसके बराबर आ रहा है x square plus y square plus में two x y, two x y, x y का मान आपको दे रखा है कितना 840, मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हो गया 1680, ये हो गया 1680। तो आपको ये बोल रखा है उनके वर्गों का योगफल क्या होगा। वर्ग का मतलब होता है स्क्वायर, स्क्वायर का योग, योग का मतलब एडिशन, तो ये स्क्वायर का एडिशन ही तो आ रहा है। इसका स्क्वायर करके इसमें से मैं 1680 घटा दूंगा तो मेरी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे, यहाँ पे अपना माना जाएगा। एक बात आप और समझिए, यहाँ पे जो आपको वैल्यू दे रखी है, देखो 59 का आपको स्क्वायर करना है, तो वैसे 59 का आप स्क्वायर करोगे, किसी भी वैल्यू का आप स्क्वायर करोगे, जैसे 50 के आसपास कोई नंबर दे रखा है उसका स्क्वायर अपन करते हैं तो 50 को बेस मानते हैं। तो आप बताइए ये वैल्यू 50 से कितनी ज़्यादा है, तो 9 ज़्यादा है, और 9 का स्क्वायर करेंगे तो अपनी वैल्यू आएगी इक्यासी। अब ये 50 से वैल्यू 9 ज़्यादा थी तो अपन 25 में सीधा सीधा 9 जोड़ देंगे, क्योंकि 50 बेस मानते हैं तो जोड़ना और घटाना जो होता है वो 25 में होता है। अगर मैं 25 में 9 जोड़ूंगा तो मेरी वैल्यू आ जाएगी 34, 34 इक्यासी में से 1680 कम करना है, तो एक ही ऑप्शन बचेगा यहाँ पे आपकी वैल्यू 1 और ये आपका मान 0, लास्ट में 0 और 1, 0 और 1 एक ही ऑप्शन में दे रखा ऑप्शन नंबर सी, ये आपका आंसर होगा। समझ में आ गई इतनी बात ना? आगे आए, क्वेश्चन ये आपका दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 12 आपको बोल रखा है किसी कॉलेज में 16 छात्रों की औसत आयु 20 वर्ष है, उनमें से 5 छात्रों की औसत आयु 20 वर्ष तथा अन्य 10 छात्रों की औसत आयु 20.4 वर्ष है। कॉलेज के 16वें छात्र की आयु क्या है, ये बात आपसे पूछी गई है। देखो टोटल जो छात्र दे रखे हैं वो आपको 16 दे रखे हैं, कितने दे रखे हैं, 16 दे रखे हैं, 16 छात्र दे रखे हैं। अगर आपको टोटल छात्र जो हैं वो 16 दे रखे हैं, कितने दे रखे हैं भाई, 16 दे रखे हैं, उनमें से आपको बता रखा है, पहले तो बता दिया 5 छात्रों की बात कर रहा है अगला, इनका औसत दिया है, और उसके बाद जो है वो आपको बता रखा है 10। तो बताओ 5 और 10 तो आपके पास 15 हो गया, 15 का टोटल तो आप निकाल ही सकते हो। तो एक बात बताओ 16 का औसत 20 है तो टोटल कितना होगा, तो आप बोल देंगे 16 इंटू बीस, आपकी वैल्यू आएगी 320। ये 16 का टोटल है, जिसमें से 5 का टोटल जो आपको दे रखा है, क्योंकि 5 का औसत 20 है तो 5 का टोटल हो जाएगा 5 गुणा 20, तो आप बोलेंगे भाई 5 गुणा 20, <clears throat> ये 5 का टोटल है। अगले वाले जो 10 बचे हैं उनका औसत आपको दे रखा है 20.4, तो 10 का 20.4 दे रखा है, तो आपकी वैल्यू जो आएगी वो आपकी मान आ जाएगी यहाँ पे, तो आएगा 100, और ये आपकी वैल्यू आ जाएगी कितनी, दस पॉइंट, अच्छा बीस पॉइंट चार है, सॉरी ये आपका मान बीस पॉइंट चार है भाई, बीस पॉइंट चार। अपन दस से भाग करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी दो सौ चार। सोलह जो टोटल छात्र थे उनकी औसत आयु, उनकी उम्र का योग तीन सौ बीस वर्ष था, और अगर मैं इनमें से पंद्रह की मान निकालता हूं तो वो दो सौ चौबीस आ रहा है, दोनों को जोड़ देता हूं तो आपकी वैल्यू दो सौ चार प्लस सौ तीन सौ चार, इनका आ रहा है पंद्रह का आ रहा है तीन सौ चार। तो आप बताइए सोलहवें छात्र की उम्र क्या होगी, तो अपन तीन सौ बीस में से तीन सौ चार घटा देंगे तो आपकी वैल्यू आएगी सोलह वर्ष। देखिए सोलह वर्ष कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, तो आपका इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए चलिए आगे आइए आप आगे वाले क्वेश्चन पे, बढ़िया देखिए ये क्वेश्चन आपको दिया है, कक्षा छः का उत्तीर्ण प्रतिशत क्या है। भाई कक्षा छः का उत्तीर्ण प्रतिशत क्या है ये बात आपसे पूछी गई है। तो देखिए कक्षा छः की बात कर रहे हो आप, तो कक्षा छः में उत्तीर्ण प्रतिशत क्या है, एक बात बताओ। पहली बात तो कक्षा छः में टोटल विद्यार्थी हैं कितने, जोड़ देते हैं इनको, बयालीस और आठ ये हो गया पचास और दस साठ, टोटल विद्यार्थी हैं साठ, और उनमें से उत्तीर्ण कितने हैं तो बयालीस और दस कितने हो गए बावन, तो बावन साठ का कितना परसेंट है ये पूछा आपने से, इंटू अपन कर देंगे सौ, जीरो से जीरो काट दें और ये वैल्यू जो आएगी वो पाँच सौ बीस में आप छः का भाग दोगे तो आठ छः अड़तालीस और बचेगा कितना दो जीरो, और छः का भाग दोगे तो आपकी वैल्यू आएगी तीन और ये आपका मान आ जाएगा नहीं पाँच सौ बीस कहीं गलत कर रहे हैं, एक सेकंड, बावन बटे साठ गुणा सौ, तो पाँच सौ बीस, पाँच सौ बीस में अपन छः का भाग देंगे, आठ छः अड़तालीस और ये आठ बार जाएगा, बचेगा कितना चार, जीरो उतार लेते हैं, छः छः छत्तीस मतलब छियासी पॉइंट छः छः, तो आपकी वैल्यू आएगी ऑप्शन नंबर तीन, ये आपका आंसर होगा। क्लियर ना? आगे आओ, ये चौदह क्वेश्चन आपको दे रखा है, बहुत ईजी क्वेश्चन है और आपको ये जो एग्जाम दे रखी है CHSL वाली, इसी का पेपर आप अपन ने लिया है और इसी में ये क्वेश्चन आपको दिया है। दो क्वेश्चन इसी टाइप के अपन ने एक पीछे भी किया था और एक क्वेश्चन ये पूछा आपसे कि दो संख्याओं के बीच का अंतर, वहाँ पे एडिशन दिया था, यहाँ पे डिफरेंस दिया है, अंतर छः है, उनके वर्गों के बीच का अंतर साठ है, तो उनके घनों का योगफल क्या होगा। घन का मतलब क्यूब होता है, तो आप बताइए घन का मतलब क्यूब होता है, उनके घनों के बीच का अंतर क्या होगा, ये बात आपसे पूछी गई है। तो घन की बात अपन करें तो वो क्यूब की बात कर रहे हैं। देखिए दो संख्याएं, एक एक्स है और दूसरी वाई है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस दे रखा है छः, और आप बताओ उनके वर्गों के बीच का अंतर है साठ, X square minus Y square इसके बराबर दे रखा है साठ। एक बात बताइए, X square minus Y square, X plus Y X minus Y का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स एक्स plus y x minus y, x square plus y square को खोलते हैं तभी यही बनता है, x square minus y square. इसका फॉर्मूला होता है x plus y x minus y, x square minus y square का, ठीक है। अब एक बात बताओ, x square minus y square तो दे रखा है साठ, इसके बराबर x माइनस वाई दिया है छः, तो आप ये बताइए कि यहाँ पे जो वैल्यू आ जाएगी वो x प्लस वाई आएगी क्या? छः का भाग दे दूँ तो x प्लस वाई जो आ गया वो कितना बन गया, दस। दो संख्याओं का योग दस है, डिफरेंस छः है, तो आप बताओ जब x प्लस वाई छः है, ये x प्लस वाई दस है और x माइनस वाई छः है, तो x और y निकाल सकते हो यहाँ से। बताओ दो एक्स के बराबर हो गया सोलह, तो x की वैल्यू कितनी आ गई आठ। एक इक्वेशन में रख देते हैं कहीं पे भी आठ, अगर x का मान आठ रखा तो y की वैल्यू दो रखनी पड़ेगी तभी दस आएगा। तो बताओ x का मान आ रहा आठ और y की वैल्यू आ रही है कितनी, दो। इसका क्यूब करोगे पाँच सौ बारह, इसका क्यूब करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी आठ, पाँच सौ बारह में आठ जोड़ोगे तो पाँच सौ बीस। देखिए कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन नंबर डी, ये आपका आंसर है। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे, ये आपको क्वेश्चन दिया है, आपको बोल रखा है रुपए छः सौ में किसी वस्तु को बेचने पर एक दुकानदार को बीस परसेंट का लाभ होता है, बीस परसेंट की हानि के लिए उसे उस वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। तो देखो छः सौ रुपये में किसी वस्तु को बेचने पर एक दुकानदार को बीस परसेंट का लाभ होता है। आप छः सौ रुपये में किसी वस्तु को आप बेच रहे हो, छः सौ रुपये में आप किसी वस्तु को बेच रहे हो तो आपको बीस परसेंट का लाभ हो रहा है। छः सौ रुपये में आप बेच रहे हो तो आपको बीस परसेंट का लाभ है। एक बात बताओ, बीस परसेंट की जो फ्रैक्शन होगी वो कितनी होती है, वन बाई फाइव। अगर किसी वस्तु की कॉस्ट प्राइस जो है वो पाँच यूनिट है तो आपको प्रॉफिट हो रहा है एक यूनिट का, इसका मतलब एसपी कितने यूनिट आ रहा है, पाँच से एक ज़्यादा पे बेचेगा वो तो कितने पे बेच रहा है, छः पे। आप बताओ अगर मैं पाँच निकाल दूँ, पाँच निकाल दूंगा तो इसकी कॉस्ट प्राइस आएगी, लेकिन ये कॉस्ट प्राइस नहीं पूछ रहा है, ये बोल रहा है कि अगर इसको बीस परसेंट की हानि पे बेचें तो बताओ पाँच रुपए की वस्तु पाँच का बीस परसेंट एक है, एक की हानि पे बेचेंगे पाँच वाली वस्तु को तो कितने में बेचेंगे अपन, चार में। तो देखिए इसका आंसर जो बनेगा वो सौ गुणा चार कितना हो गया, चार सौ रुपये। कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन नंबर दो, ये आपका आंसर दे रखा है। तो देखिए जो भी पेपर अपन ने किया है अभी, आप मानिए इस पेपर को जो है वो आप जल्दी जल्दी धीरे धीरे अपन ने, क्योंकि दो तीन तीन चार पेपर अपन डाल चुके हैं तो आपकी स्पीड जो है वो धीरे धीरे आ रही होगी, आपको इन चीज़ों का फ़ायदा होगा। आप पेपर से जुड़िए, आप पेपर को देखिए और कोई भी आपको जो है प्रॉब्लम लगे, मैं पेपर के हिसाब से ही पेपर करवा रहा हूँ, पूरी बात आपको समझा नहीं रहा हूँ बारीकी से, क्योंकि ये चीज़ें आपको आती होंगी, किस तरीके से आप फ्रैक्शन लेते हो, किस तरीके से आप वैल्यू निकालते हो। तो ये आप पेपर में जुड़े रहिए और पेपर की आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी स्पीड बढ़ेगी, एग्जाम में आपको फ़ायदा होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।